कोशिश यहीं ये बहित है कि मिरी आवाथ लब творू T exem कोशिश हो रही है गला घोटा जा रहा हूं ये बात मैं जरूर कहूं गा मैंडम आप वही गार्य हिं। दब्लें की कोशिश नहीं कौकि वह सजू क्यों वहां से चुपचाब उटके चले गए अगर तुम गलत बाल बोले और कोई शही आज उठा रहा है अगर आपको लगता कि अवाज मेरी दमाई जा रही है तो ऐसी आज दमाई भी चाहिए और मोजी जी को समझना चाहिए आज भीपक्षी कोई नेता नहीं था सन 2014 के बाद विपक्षी का कोई नेता नहीं था विपक्षी के नेता नेता बनने के लिए 50-55 सीट होनी था है अब कांग्रेश टिकेली निन्यान में तो है विपक्षी के नेता रहू को चुना गया और मैं कहता हूं कि यह तो कांग्रेश ने बहुत रच्चा किया है कि राहू बहुत समझदार है और मोजी जी की जलत बात को काता है तो अची बात है अब आप दवानी मिते हैं जो देश के विरुत हैं मोजी जब भी बोलते हैं सिर्फ दोही बात होती हैं कि हिंदू मुसल्मान या धरम अरे धरम को तोड़के दो मैं आपको एक बात और बोल दूँ बहुत समस्टार यह हिंदू मसल्मान नहीं है कि रहरी जेंव पर लगाओ मैं तो कहता हूं लगाओ फूरे हिंदू सान में लगाओ और मैं तो जनता से भी जह कहता हूं कि उन लोगों से सामान कहीं दो और सैल पी लो और केड़ो क्योंकि इन के उसे गंदे मन्फूम को खत जो कि अनपर जो कि बिलकुल कुछ नहीं जानता हूँ वह बहुत बयान है उनके एक संसेकरित का डायलोग था मैं यह नहीं बोल सकता है मैंने वह एक एक कंधित को दिखा दिया मैं यह समझातो तो मुझे उनकी समझ मिनिया है तो राहुल भाजी बहुत समझदार है उसका कोई भ्यान मुझे ऐसा दिखा दो जिसने देश के विरुद्ध बोला ओ पर क्या है बीजेटी का एक ही काम है इसकी आईटी से लह ना किछ इस तरीके से राहुल को पपू बना करको कप्ते करको गए उससे कप्ते का आप दबा लोगे सूरज अगर कुछ दिल के लिए कुछ चाहिम के लिए अगर बादल में छुप गया तो यह मन सोचो कि वह खतम हो गया वह पिन निक्राइगा आज नहीं तो तीन साल बाद बाद तोन रहोल गांजी को पिलानुमांत्रिों देश की जंता शमझ चुंकी है कि कांग रेंच के हातों में विकास हो इस और यह जो घुफ का सबड़ानुमन यह एं इनकार की नारा है अगर मробनें क्या कि अब पत्राइए मेडम नाम भूल जाता कि उसके बिना नहीं बोल सकता हिंडोस्तान में जब इस वे नहीं समय नहीं है धुब बहुतैंकि हें अब पता नहीं कैसे यह मीडिया विश्वगुरु बना रही है हमें हमारे देश के हाला चाराव है विश्वगु पनते हैं अगर हमारा देश को साले सिक्ष्यामें बेरोज्गारी में महेंगाई में सबकुछ सही सलामत है हमारी हालत कराब हो रहे हैं आप संद 2014 से देखी रहे हैं और मोजी जी बता देगा हमारी रहा ज़ार्षोध में जो हमने बात कहीं एक चारंटी जीटी उनमेंके पूरी हुई एक वी फूरी नहीं हुई तो कि जो को मैं परियाद दिला दूँ दो करोर नोपरी, सश्टा पेट्रोल, सश्टा डीजल, सश्टा सलेंडर, महेंगाई बहुत हुई, महेंगाई की मार, अपकी बार मोजी सरकार, जो इन 10 सालों में, मोजी जी ने गारंटी बहुत दी, गारंटीयों की भरमार है, पर जम अगर चार तो होती है, तो सश्टा गारंटी देते, आज कल तो वही खुछ बारंटी बहुत है, पदानी कब चंदरबाबु नाइडू और कब चंदरबाबु नाइडू का भी पहांच रही था, जबही क्यलंगाना को बेसे सराजी का जर जा, और इधर ब्यार को, नेता होंगे, सबसे गंदे क्योंकि इन्हें सिर्फ जन्ता की नहीं पड़ी, अगर ये इसी बिना मिसे जर्दली और सरकार में बने रहते हैं, तो इसका मतलब है, इन्हें सिर्फ सप्ता चाहिए, पब्लिक बार में जाओ, पब्लिक किसी को चंदा नहीं है, मैडम जगो, माज की बार आखेल समिस्ट्रा क्या है, अभी दो चार दिन मा अगले महने बज़िट आजएगा, वो पत्ता लग जाएगा, आपको अभी उत्मे बाहत करने से, कोई भाइदा नहीं है, पत्ता लग जाएगा गरीबों को क्या मिला, और अमीरों को क्या मिला, उश्में जो तो मैं तो कहता हूं कि पहले तो यह देखो महंगाई किसी निया देश में अभी भीजेती कि किसी नहीं बोला आज तक आज मेरे कहले चुमाटर रुपा किलो हैं सौर रुपा किलों हैं आप साथ खरीचते हो सौर रुपे से ऊपर ऊपर जा रहें के माटर एक टाइम बोवी ता सन 2014 में कि यह लोग वाग है ना रोड पर बैठ जाते जाते जांप लगा देते भारत बंद करते थे आज क्या होगे आज कहते हैं मौसम की मारे और तो मौसम की मारे तो चाइम भी दी यही सोचने की एक बज़े हैं मैडम के आदमी को सोचने चाहिए क्या कहना है मौधी जी कह रहे है क्यूंकि अवाज दबाने कोशिश और यह विपक्ष रहे हैं कि अवाज दबाता है गला घोटा अगर कोई गलत करेगा तो दूसरा बिरुद करेगा तो इसको अवाज दबाने वाली बात नहीं है पर मौधी ची को तो इससे परशानी हो रही है ना राजनीत में रेटार्मेंट की भी उम्र होनी चाहिए नए लोगों को मौखा देना चाहिए तो कुछ नया स्रजन होगा नहीं तो वोई परिपार्टी चली आ रही है लड़ किसी जजमेंट लेने की कम हो रही है मोधी जी को अट जाना चाहिए अगर उनको लगता है कि लोग पसंद नहीं कर रहे हैं तो जवर्जस्ति नहीं करना चाहिए सोब देना चाहिए तो राहुल गांदी को बालक बुद्धी बताते हैं कहते समझ नहीं तो जिस आदमी के परिवार के तिन तिन लोग इस देश के उपर सईद हो गए किसी का एक आदमी सेना में चला जाता है सईद हो जाता है तो लोग उसे कितना संबन देते हैं जिसके ग्रैंड मदर फादर और तो उस अदमी की मानसिक स्थिति कैसी होगी इसलिए सोनिया गांदी ज्यादा इंट्रेस्ट नहीं ले रही है उसे आगे बढ़ाने में त्योंकि राजनीत अच्छी चीज नहीं है अच्छा मंत्री को कुछ मालम है जो मोदी जी बना देते हैं वो बन जाता है कोई एजुकेशन नहीं है कोई कार्च रहाली नहीं है पहले वरकिंग का काम का ए यूपी पुलिस का रजाल टाटका हुआ है और ये नीट वाला चली रहा है तो कमेंटी बना देंगे मुझे ऐसा लगता है जैसे कारपालका नहाई पालका और चोता इस्तम तीनों मिलकर काम कर रहे हैं पबलिक के पास सिर्फ वोट रह गया है बस वो भी इंदू-मसलिम कर कानून जो किया गया था अदिश किया गया तब सुप्रीम कोट ने सुखारिज कर दिया है संबिदान में संपूर्ण प्रवुत्त संप गरतंत्रा आत्म के लोक राच संबिदान के अंदर है भाई एक हिंदू-मसलिम से कि हिसाई सवका देश है सुतंत्रता अंदोलन में पर अपना काम करें परन तो यह समझ से परे है सुपिंग कोट ने संग्यान लिया है वो अपने आम में बिलकुल स्वागत योग है अच्छा मोजी जी कहते कि विपक जो है जनता को गुमरा करने का काम करती है चुनाओं के समय भी उन्होंने जनता के साथ यही किया था आई नित करने का यह सब आई टी सेल का काम है ना कि किसी वेक्ति विसेश का पर कुछ शब्द जैसे मोजी जी खुदी इस्तमाल करते है ना चाहे बालक बुद्धी हो गया उन्होंने पहले भी बोला तकि संपत्ती लूट लेंगे तो क्या लगता एक नरेटिव सेट करना हो गई वो क्या इस देश को संपती लोटेंगे अब सब कुछ तो उन्हें समर्पन कर दिया तो कहां ले जाएंगे संपती को लूट के यह तो पबलिक है सब जानती है कौन लूट रहा है कौन नहीं लूट रहा है जी अचनी तीश जी ने मांग करी थी कि विशेश राज जी का दर्जा दिया जाए बिहार को अब मना कर दिया गया मूद जी के तरह को बहुबल की इस्तिती भी खराब है लोग पलायन करते हैं छे महीने को सी ब्रह्मपुत्र कटाव हो जाता है फसल नहीं हो पाती कहीं भी अच्छा नितीश जी ने ऐसा बोला तक कि जो विशेश राज का दर्जा नहीं देगा मतलव देश का विकास नहीं चाहेगा तब मोधी जी ने तो मना कर दिया है तो क्या भाज़पा नहीं चाहरी है देश वह वह सागी की सरकार है उदर नाइड़ू है इदर नीतेश जी विशेश राज जी के लिए उनको समर्थन दिया था क्योंकि वह अपनी स्टेट का विकास हर कोई चाहता है अपनी स्टेट का अपने घर का विकास तो उसमें कोई गलत नहीं है